हेलो फ्रेंड्स वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट में दोस्तो वेस्टेंडीज की टीम ODI मैचों की सीरीज और इसके बाद T20 मैचों की सीरीज खेलने के लिए भारत आ चुकी है दवरे का आगाच छे फेरवरी को होने वाले पहले एक दियोसी मैच के साथ सुरू होना है दोस्तो पहले ODI मुकाबले में भारत और वेस्टेंडीज की टीम छे फेरवरी को नरेंदर मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में एक दूसरे से विड़ेंगी और आज के इस वीडियो में हम इस पहले ODI मुकाबले को कभर करने वाले हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस पहले ODI मैच से सम्मंदित नरेंदर मोदी की पिछ रिपोर्ट के बारे में इसके अलावा टीम न्यूज की बात करेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि दोनों टीमे कौन सी प्लेइंग 11 के साथ जाने वाली हैं, कौन सी टीम फैबरेट है, इसके अलावा वीडियो में एक बहतरीन ड्रीम 11 टीम, मैच प्रिब्यू और मैच प्रिडिक्शन बताने वाले हैं, तो सारा कुछ पैकेज ये छोटे से वीडियो में आपको अबिलेबल होगा, तो वीडियो काफी जवरजस्त है, आपको अंत तक जरूर देखना चाहिए, बिना कहीं स्किप किये हुए, इससे पहले आप से काना चाहेंगे दोस्तों चैनल को, अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को सब् मैच की बेच्ट ड्रीम लेवन टीम बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है, दोस्तों बात करें इस पहले मुकाबले की, तो ये पहला मुकाबला 6 फेरवरी को नरेंदर मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाना है, इसके अरामा दोस्तों बात करें, एक दिवसी स वारा बहुत धेर सारा प्यार मिल ला है, इसे देख के आप समझ सकते हैं कि ये इस एक दिवसी मैचों में कैसा खेल होने की संभावना है, और किस प्रकार ये मैच आगे बढ़ने वाले हैं, और क्या रिजल्ट होने वाला है, फेवरेट कौन से टीम होगी, तो सारा कुछ विसले सर्ड आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, अगर अब तक आपने वो वीडियो नहीं देखा, तो चैनल पर अबिलेबल है, आप उसे देख सकते हैं, कफी खासा लाव आपको मिलने वाला है, वैसे दोस्तों बात करें इस बेन्यू की, तो यहाँ पर मोश्टली ये अबरेज स्कोर जहां 242 का रहता है, वहीं दूसरे इनिका अबरेज स्कोर 212 का रहता है, हाईएश टोटल में दचिरफ्रीकी टीम ने भारत के खिलाप 50 अबरों में दो विकेट के नुकसान पर 365 रन का स्कोर बनाया था, जबकि लोएश टोटल में ये मांबे के टीम विस् लगभग बराबरी का मुकाबला रहता है, और दोनों ही टीमों के बीच कुल मिला के 133 मुकाबले हुए हैं, जिसमें 64 बार भारती टीम ने और 63 बार वेस्ट इंडियन टीम ने बाजी मारी है, जबकि 6 मुकाबले ऐसे रहे हैं जिनका की रिजल्ट नहीं निकल सका है, इसक बात के लिए वाइस केप्टन के रूप में एक परमुक बल्ले बाज के अल्राहुल पहले मैच में एविलेबल नहीं हैं, तो प्लेइंग 11 कुछ इस प्रकार से नजर आ सकती है, इसमें वेस्ट इंडिज के लिए साई हो, ब्रेंडन किंग, निकोलस पूरन, डैरन ब्रेव सैमारुक ब्रुक, काईरन पॉलार्ड, जेसन हैल्डर, रोमारियो सैफ़र्ड, ओडियन स्मित, अल्जारी जोसेप और अकिल हुसाइन खेलते नजर आ सकते हैं, तो बात करें हम भारती टीम की, तो भारत के लिए रोहिद सर्मा, सिखर धवन, बिराट कोहली, रिशब पंत सुर्य कुमार यादो, दीपक हुड़ा, सारदूल ठाकूर, दीपक चाहर, प्रसिद्ध किसना, कुलदी प्यादो और युजुएंद चहल की प्लेइंग 11 में जगर बंती नजर आ सकती हैं, दोस्तों मैच प्रिव्यू की बात करें, तो निश्चित तोर पर भारती टीम अ होगी, तो बात करें हम कैरोवियन टीम की, तो अपनी सरजमी पर T20 सीरीज में इंगलेंड जैसी मजबूर टीम को 3-2 से हराने के बाद निश्चित तोर पर एक कड़ा कंप्टीशन पेस करने वाली है, वैसे दोस्तों अगर इंडियन टीम अपनी मेरिट पे खेल जाए, तो फेंटेस्टी क्रिकेट में हमने जो टीम रिकमेंड सजेस्ट की है, उस पर एक नजर डालें, इसे पहले आपको सजेस्ट करना चाहेंगे कि टांस के बाद दोनों टीमों के फाइनल प्लेंग 11 से इस टीम को जरूर स्किप कर लेना है, क्योंकि अभी ये पहला मुकाबला है दोरे का, तो हो सकता है प्लेंग 11 में थोड़ा कुछ चेंजिज देखने को मिले, इसके अलावा ड्रीम 11 पे हैं, यहाँ पर काफी कुछ परेशानी भरा हो रहा है, क्रेडिट का इसू हो रहा है प्लेयर सेलेक्ट्शन में, तो इस टीम में दोस्तो हमने साई होप और रिश जैसन होल्डर और रो मारियो सेफोर्ड हमारे अलाउंडर हैं, जबकि गेदबाजी विभाग में दीपक चाहर युजुएंद चहल और सारदूल ठाकूर हमारे गेदबाज होने वाले हैं, टीम की कैप्टन सी हमने बिराट कोहली को जबकि वाइस कैप्टन के रूप में हम जरूर दीजिए गाजी से हमें अंदाजा लग सके कि आप किस प्लेयर को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, धन्यबाद दोस्तों आपका दिन सुबूँ